Hello students, पिछली क्लास में हमने डिस्कस किया था सोडियम नाइट्रेट के बारे में। आज हम डिस्कस करेंगे एक न्यू कंपाउंड potassium iodide. चलिए स्टार्ट करते हैं। Potassium iodide का जो फॉर्मूला होता है वो है KI। इसका मॉलिक्यूलर वेट है 166। चलिए देखते हैं इसकी method of preparation. Method of preparation, जब पोटेशियम कार्बोनेट आयरन आयोडाइड के साथ रिएक्शन करता है तो वो सिडेराइट, यस स्टूडेंट इसे बोलते हैं हम सिडेराइट में कन्वर्ट हो जाता है और साथ में देता है potassium iodide भी। इसकी फर्दर रिएक्शन होती है, चलिए वो देखते हैं। फर्दर अगर हम पोटेशियम बाइकार्बोनेट को हाइड्रोजन आयोडाइड के साथ रिएक्शन कराएं तो ये कन्वर्ट हो जाता है, ये टूट जाता है potassium iodide में, वाटर मॉलिक्यूल में एंड कुछ क्वांटिटी में इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी निकलती है। स्टूडेंट जो साइन होता है एरो का ऊपर का, ये नोट करता है, बताता है कि ये गैस फॉर्म में है। तो आप इन दोनों में से कोई भी रिएक्शन कर सकते हैं, चाहे रिएक्शन वन चाहे रिएक्शन टू। अब इसकी थ्योरी क्या बनेगी, मैंने आपको बताया कि थ्योरी बनाने के लिए आपको तीन वर्ड याद रखने बहुत ज़रूरी है, when react with to form. तो हम चलिए इसकी थ्योरी बनाते हैं इसी से, इक्वेशन से। When potassium bicarbonate react with hydrogen iodide to form potassium iodide, water and carbon dioxide molecule. First properties आती है physical properties. Student physical properties में हम उसका <clears throat> सॉरी Physical प्रॉपर्टी में हम उसका टेस्ट, ऑर्डर, उसकी सॉल्युबिलिटी चेक करते हैं। तो ये जो इसका कलर है वो कैसा होगा, ये कलरलेस होता है, इसमें कोई भी स्मेल नहीं आती है, मीन्स ये ऑर्डरलेस होता है। ये ग्रैन्यूल्स, ग्रैन्यूल्स मीन्स जैसे दानेदार फॉर्म में ये पाउडर की फॉर्म में मिलता है और अगर हम इसे पानी के पानी में डालें तो ये पानी में सॉल्यूबल हो जाता है। इसके साथ साथ ये अल्कोहल में भी ईजिली सॉल्यूबल है। नेक्स्ट आती है Chemical Properties. Chemical Properties में जो हम पहले रिएक्शन लेंगे, इसके रिएक्शन कराएंगे रिएक्शन विद क्लोरीन। चलिए हम स्टार्ट करते हैं क्लोरीन के साथ। अगर जो potassium iodide होता है क्लोरीन के साथ रिएक्शन करता है तो ये पोटेशियम क्लोराइड में टूट जाता है और साथ ही साथ ये iodine भी देता है। तो इसकी थ्योरी क्या होगी, स्टार्ट कीजिए वैन से। When potassium iodide react with, किससे रिएक्शन करेगा, क्लोरीन से। React with chlorine to form क्या बनाएगा, potassium chloride and iodine. Students equation को बैलेंस जरूर कीजिए कि आपका जो लेफ्ट साइड है और ये लाइट राइट साइड है, ये दोनों बराबर होने चाहिए। नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं।
Reaction with H two O two. H two O two का मीन्स मतलब होता है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन परऑक्साइड। चलिए देखते हैं, जब potassium iodide hydrogen peroxide H two O two के साथ रिएक्शन करता है तो ये कन्वर्ट हो जाता है आई टू में, iodine देता है और साथ में देता है ये पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो इसकी थ्योरी कैसे बनेगी, when potassium iodide react with, किससे रिएक्ट करेगा, हाइड्रोजन परऑक्साइड टू फॉर्म क्या बनाएगा, iodine एंड पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। चलिए देखते हैं इसके यूजेस। यूजेस, इसके जो बेसिक यूजेस हैं वो है student, it is used as antifungal. Means जो potassium iodide होता है एंटी फंगल की तरह भी यूज़ किया जाता है। एंटी फंगल वो कंपाउंड होते हैं जब हमारी स्किन पे फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, मतलब जैसे दांत खाज खुजली हो जाती है, तो उसमें भी ये उसकी रोकथाम करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो एंटी फंगल उन कंपाउंड्स को कहते हैं जो स्किन में होने वाली डिजीज़ जैसे दांत खाज खुजली, जो फंगल डिजीज़ होती है, फंगस की वजह से होती है, उनको ख़त्म करने का काम करते हैं। नेक्स्ट है it is use as antitussive. अब एंटीटसिव क्या होते हैं, जैसे कफ हो जाता है, खांसी हो जाती है, कोल्ड हो जाता है, तो उस टाइम पे जो भी दवाई ली जाती है उसको कम करने के लिए जो भी कंपाउंड लिए जाते हैं उनको बोलते हैं हम एंटीटसिव। नेक्स्ट आता है it is use as expectorant. Expectorant भी कौन से कंपाउंड होते हैं स्टूडेंट, एक्सपेक्टोरेंट वो कंपाउंड होते हैं जो, जैसे हमारे गले में म्यूकस जम जाना, बलगम जम जाना, तो उस टाइम पे जब कोल्ड या कफ की वजह से हमारी छाती में बलगम जम जाता है, कफ जम जाता है, तो उसको बाहर निकालने का काम करते हैं, उनको बोलते हैं expectorant. It is use as a source of iodine in the management of hyperthyroidism. Means जो potassium iodide होता है वो हाइपरथायरॉयड, हाइपरथायरॉयडिज्म, हाइपरथायरॉयडिज्म वो डिजीज़ होती है जिसमें जो thyroid होता है, जो हमारा thyroid हार्मोन होते हैं, वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में thyroid gland से निकलने लगते हैं, तो उसको कम करने के लिए भी एज अ iodine सोर्स ये यूज़ किया जाता है। ये थे इसके यूजेस। अब देखते हैं इसका स्टोरेज। स्टूडेंट, जैसे कि मैंने आपको क्लास में ही बताया है कि स्टोरेज की ट्रिक क्या है, कोई भी हमारा कंपाउंड हो उसे हम कभी भी खुले में नहीं रखते हैं, तो उसकी कॉमन लाइन होगी, ये लाइन सब में कॉमन चलेगी। It is used, sorry, it is stored in well closed air tight container and away from moisture and light. तो स्टूडेंट्स, ये था potassium iodide के बारे में हमने पूरा डिस्कशन किया। आई होप आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा था। तब तक के लिए keep watching and subscribing our channel. Thank you so much.